जय हिंद दोस्तों, हम अब चले आए हैं question नंबर दो पे। question number one देखने के लिए इसके पहले वीडियो बना चुके हैं और ये question नंबर टू देखने के लिए इस वीडियो को आप देखिए, शुरू से अंत ले देखिए, हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। आप जाके परीक्षा में चौदह फरवरी को छाप आइए। तो चलिए देखते हैं कि इसको कैसे बनाएंगे। बाबू इसको एल एच एस बोलेंगे और इसको आर एच एस बोलेंगे। तो एल एच एस से सॉल्व करेंगे, एल एच एस से। तो पहले इसको ध्यान से देखिए, इसका सबसे पहले एलसीएम लेंगे, ठीक है। इसको सॉल्व करके हमको इतना लाना है, तो सबसे पहले इसका एलसीएम लेंगे। तो ये देखिए सेम नहीं है, तो इसको दोनों मल्टीप्लाई में आ जाएगा, यानी साइन ए अब ब्रैकेट से बाहर कॉस ए, ये एलसीएम हो गया। अब ये एलसीएम हो गया, अब उसके बाद आप समझिएगा ठीक से, इसे से इस दोनों से ये कट जाएगा लेकिन ये बचेगा। बाटा पकड़ जोड़ कैसे बनता है, जितने टेबल में ये आ जाए। तो बाबू देखो इससे ये कट गया तो सिर्फ ये बचेगा, तो इससे मल्टीप्लाई होता है, तो इससे मल्टीप्लाई इसमें होगा तो कॉस स्क्वायर ए हो जाएगा प्लस। अब देखिए कॉस से कॉस कट जाएगा तो ये बचेगा, फिर इसमें इसमें जब मल्टीप्लाई होगा तो वन प्लस साइन ए के होल स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि दो ऐसा हो गया तो एगो तो पहले से ऑलरेडी आई ये भी है, मल्टीप्लाई करेंगे तो होल स्क्वायर हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इसको ऐसे ही के ऐसे ही लिख देंगे कॉस स्क्वायर ए, लेकिन इसको A plus B the whole square पे लिखेंगे। तो ए का वैल्यू वन है और बी का वैल्यू साइन है, तो ए स्क्वायर तो वन के स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर ए, ए वन ही होगा, A square plus B square plus two A B, two A का वैल्यू वन और बी का वैल्यू साइन है। अब बट्टा ये जितना है उतना ही लिख देंगे। अब देखिए क्या करेंगे दोस्तों, आपको पता है कि कॉस स्क्वायर ए और प्लस साइन स्क्वायर ए, अगर आप प्लस में तो एक साथ भी लिख सकते हैं, इस दोनों का मान एक होता है, मतलब इस दोनों को मिला देंगे तो एक हो गया, एक ही पहले से है। आप प्लस में इसे गुणा करेंगे तो टू साइन ए होगा, टू साइन ए। आप बट्टा में जो है वही लिखेंगे, इसे चेंज नहीं करेंगे, जो है वही लिखेंगे। अब देखिएगा, अगर आप ध्यान से अगर देखेंगे तो इसे, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वन वन मिल के टू हो जाएगा, आप प्लस में टू साइन ए है, अब बट्टा में जो है वही लिख देंगे, इसे चेंज नहीं करेंगे। अब ध्यान से देखिए, अब हम क्या कर रहे हैं, इस दोनों में से दो कॉमन ले लेते हैं, तो दो कॉमन लेंगे तो बाबू वन प्लस साइन ए होगा। अब बट्टा में जो है वही लिखेंगे, जो है पहले से वही लिखेंगे, sine A into cos A. अब दोस्तों देखो तो इससे ये कट गया, तो ऊपर दो बच गया और नीचे क्या बच गया, आ, नीचे बच गया कॉस ए।
तो देखो इसको ऐसे लिख सकते हैं, two into one by cos A भी लिख सकते हैं, ऐसे अलग करेंगे तो। अब वन बाई कॉस का फार्मूला था सेक ए, तो देखिए दोस्तों ये प्रूफ हो गया, इसको बोलते हैं आर एच एस, ये आ गया। और ये देख लीजिए कि आर एच एस इतना ही है, प्रूफ करना था, ये प्रूफ हो गया। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा, काफ़ी यूजफुल है। ठीक है दोस्तों, तो आप इसे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के पास ज़रूर भेजिए। ओके।